Subscribe Fund Guruji channel with notification bell for all investment related videos.
Hello दोस्तों, गुड इवनिंग, स्वागत है आपका मेरे Fund Guruji चैनल में। आज की क्यूएनए वीडियो काफी दिनों बाद बना रहा हूं, बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन पिक किए हैं, तो वीडियो के साथ में अंत तक बने रहिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मुझे ये बताइए, how is the जोश, कमेंट्स में लिखकर बताइएगा। चलिए दोस्तों, आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक और इंपॉर्टेंट अपडेट देना चाहूंगा। मैंने एक व्हाट्सएप ग्रुप स्टार्ट किया है। कई लोग ऐसे होते हैं जो म्यूचुअल फंड और फिक्स्ड डिपॉजिट कर रहे थे, वो स्टॉक मार्केट करना चाहते हैं, उनको कुछ भी नहीं पता है, बाई करना है, सेल करना, कोई भी प्रोसेस नहीं पता है, और कुछ जो है कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों के ऊपर अपडेट भी उनको उनको मिस हो जाती है। तो अगर आप भी इस सिचुएशन से गुजर रहे हैं और आपको इस टाइप की सर्विस चाहिए तो मैंने कुछ भी आपसे एक रुपये चार्ज नहीं करना है। सिंपली आप जाइए, नीचे जाके डीमेट अकाउंट ओपन करिए। डीमेट अकाउंट ओपन करने के लिए मुझे आपको कुछ रुपए देने की जरूरत नहीं है, जो जो चार्जिंग फीस है वो पे करिए और मेरा व्हाट्सअप नंबर वहां पर मिलेगा, उस व्हाट्सअप नंबर पे अपना क्लाइंट आईडी आप मुझे सेंड करेंगे। उसके बाद मैं आपको फटाक से अपने ग्रुप के अंदर ऐड करूंगा या फिर मैं डायरेक्टली आपसे बात करूंगा और वहां पर आपको पूरा हेल्प एंड support दूंगा। तो वहां पर आपको काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो सीखने के लिए मिलेंगी। जो मुझे आता है वही आपको सिखाने की कोशिश करूंगा। आपको रातों रात करोड़पति बनाने के मैं सपने नहीं दिखा रहा हूं। मेरे पास जितना इन्वेस्टमेंट का नॉलेज है वो आपको जरूर देने की कोशिश करूंगा। और हाँ दोस्तों, कई लोग मुझसे पूछते हैं सर आप स्टॉक मार्केट की अपनी अर्निंग दिखाओ, तो आज दोस्तों देख लो, मेरे स्क्रीन के ऊपर आपको दिखाई दे रहा होगा, डेढ़ महीने के अंदर मैंने डेढ़ लाख रुपए अर्निंग की है ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट के माध्यम से। यह ज़ेरोधा का डीमेट अकाउंट है जिसके ऊपर मैं ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट दोनों करता हूं। मेरे पास दो अकाउंट है, वाइफ के नाम पर भी है, मेरे नाम पर भी है। तो मैं कभी उनके अकाउंट से करता हूं, कभी अपने अकाउंट से करता हूं, तो सारी चीज़ों का बैलेंस बनाकर चलना पड़ता है। तो आपको मेरी स्क्रीन पे दिखाई दे गई होगी कि डेढ़ महीने के अंदर मैं डेढ़ लाख ऑन किया है और मेरे डेढ़ महीने के अंदर मेरे पूरे चार्ट के ऊपर एक भी रेड डॉट नहीं था। रेड डॉट बोले तो एक भी लॉस नहीं था। ये एक लॉस एक लॉस हुआ था जिस दिन इंडिया और चाइना के जवानों के बीच में कुछ मुठभेड़ हुई थी और वहां पर हमारे कुछ जवान शहीद हो गए थे, तो वहां पर ये एक नेगेटिव न्यूज़ थी मार्केट के लिए। वहां से दोबारा रिकवर मार्केट हो गई। क्यों? मार्केट गिर रही थी, मुझे लगा कि मेरा पैसा ज़्यादा लॉस हो सकता है, मैंने स्क्वायर अप कर दिया, मुझे वहां पर आठ हज़ार साढ़े आठ हज़ार के आसपास का लॉस हुआ। कोई बात नहीं है, कोई बड़ी चीज़ नहीं है, आपने हमेशा कमाया, थोड़ा बहुत चला भी गया तो कोई फर्क नहीं पड़ता। उसके बाद वहां पर शार्प रिकवरी आती है। क्यों? इसलिए कि हमारे जवानों ने भी उन चाइनीजों को मारा था और ये मेरे लिए बहुत गर्व की बात है। मैं गर्व से बोलता हूं कि मैं इंडियन हूं और हमारी इंडियन सेना, हमारी इंडियन आर्मी किसी से भी कम नहीं है। चलिए आ जाते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। ज़्यादा आपका टाइम ले लिया उसके लिए माफ़ी चाहता हूं। सबसे पहला कमेंट्स आया है टेक्नो राजू जी की तरफ से। टेक्नो राजू जी ने काफ़ी अच्छा क्वेश्चन पूछा है, ध्यान से सुनिएगा। यहाँ पर गुरुजी डीमेट अकाउंट में बड़ा फंड ट्रांसफर करने के लिए नेट बैंकिंग की जगह, मतलब नेट बैंकिंग की जगह, मतलब जब भी भी ज़ेरोधा ज़ेरोधा के अंदर या फिर किसी के अंदर भी नेट बैंकिंग से जब आप पैसा ट्रांसफर करते हो ना, तो वहाँ पर बड़ा अमाउंट आप नेट बैंकिंग से ही ट्रांसफर कर सकते हो। आप ये जो गूगल पे वगैरह है, इससे एक लाख के अंदर के ही अमाउंट को आप ट्रांसफर कर सकते हो, तो उसी की बात ये कर रहे हैं। ओके, उसकी जगह बैंक का मोबाइल बैंकिंग ऐप के यूज़ कर सकते हैं, कृपया ज़रूर रिप्लाई दें। यहाँ पर मैं बोलना चाहूँगा, बैंक का आप जो ऐप है वो भी एक यूपीआई बेस्ड सिस्टम के ऊपर ही वर्क करता है, जहाँ तक मेरी नॉलेज है। तो आप ऐसा नहीं कर पाएंगे। आप अनलिमिटेड अमाउंट जो होता है, मान लीजिए चार लाख, पाँच लाख, दस लाख, इस तरह का बड़ा अमाउंट जो है वो अपने ज़ेरोधा अकाउंट के अंदर ट्रांसफर नहीं कर पाएंगे। ओके, तो उसके लिए आपको नेट बैंकिंग यूज़ करना पड़ेगा। मुझे जहाँ तक ज्ञान है ऐसा ही होता है। फिर भी कोई नई अपडेट आई होगी तो कंफर्म करके जरूर बताऊंगा। लेते हैं अपना अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आया है जीतू दास जी की तरफ से, अगर पूरा का पूरा यूनिट स्विच कर दें तो एक mutual fund से दूसरे mutual fund पर, तो क्या अगले मंथ एसआईपी कटेगी? एसआईपी के पैसे को किसी और mutual fund प्लान के अंदर स्विच करना अलग प्रोसेस है। एसआईपी जो हर महीने आपके mutual fund से कट रही है आपके mutual fund में जाने के लिए, वो प्रोसेस अलग है। स्विच करना अलग हो गया, एसआईपी कैंसिल करना अलग हो गया। अगर आप एसआईपी कैंसिल करोगे तभी आपके मंथली अमाउंट जो जा रहा है वो रुक जाएगा। आप स्विच करोगे तो आपकी एसआईपी फिर उसमें उतना उतना पैसा जो है हर महीने डालती चली जाएगी। समझे आप? स्विच करना, रिडीम करना अलग है, कैंसिल करना अलग है। लेते हैं यहाँ पे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है रोहित परमार जी की तरफ से। रोहित परमार जी ने भी काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा है, ये फंड कब तक एसआईपी करें प्लीज बताएं। तो इन्होंने SBI small cap fund के नीचे ये कमेंट्स किया है, जो वीडियो मैंने बना के दी थी, रिव्यू किया था। तो देखिए, कोई भी स्मॉल कैप फंड मैं कभी भी दस साल से पहले लेने के लिए नहीं बोलता हूं। टेन ईयर्स का उसको टाइम दीजिए, इतना जबरदस्त रिटर्न देगा, दिल खुश हो जाएगा। लेकिन याद रखिएगा, कोई भी स्मॉल कैप हो वो बहुत ही वॉलेटाइल होते हैं। जब मार्केट टूटती है तो बहुत तेजी से गिरते हैं, और मार्केट जब रिकवर करती है तो तेजी से रिकवर भी करते हैं। तो अगर आप ऐसे इन्वेस्टर हो जो हाई रिस्क और हाई रिटर्न के साथ में जाना चाहता है तो ही इस टाइप के फंड को आपने लेना है, वरना दूर रहना है, बिल्कुल दूर रहना है। और अगर आपको लगता है कि थोड़ा बहुत मैं रिस्क ले सकता हूं तो मैं आपके लिए मिड कैप बना हुआ है। मैं मिड कैप के ऊपर ऑलरेडी बहुत सारी वीडियोस कर चुका हूं, मेरे चैनल पे जाकर एक बार देखो तो सही, बहुत ही अच्छे अच्छे कंटेंट आपको मिलेगी। अच्छा, वीडियो को लाइक करना भूल जाते हैं आप लोग, ये भाई आपके लिए इतनी मेहनत से वीडियोस बनाता है, एक लाइक तो कर दिया करो यार, और शेयर करोगे तो बहुत बड़ी हेल्प होगी। लेते हैं यहाँ पे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आया है यहाँ पे जयश्री जी की तरफ से। कोई महिला या कोई लड़की, कोई स्टूडेंट जब मुझे मैसेज करती है तो उसका क्वेश्चन मैं क्यों पिक करता हूं, क्योंकि हमारे इंडिया के अंदर महिलाओं के अंदर या फिर हमारी जो वुमन पावर है, उनकी जो रुझान है, उनका जो इंटरेस्ट है वो स्टॉक मार्केट, mutual fund और इन सब चीज़ों में थोड़ा सा कम देखने के लिए मिलता है। तो इस वजह से मैं चाहता हूं कि उनको भी पुश करूं ताकि हमारी तरह वो भी इन्वेस्टमेंट करे। आप बिलीव नहीं करोगे, मैं अपनी वाइफ को ट्रेडिंग करना और इन्वेस्टमेंट करना सिखा चुका हूं। डेली के दो ढाई हजार वो भी बनाती हैं।
ट्रेडिंग से, इन्वेस्टमेंट से, तो काफ़ी अच्छा लगता है देख करके। तो आप भी सीखिए। चलिए आते हैं क्वेश्चन के ऊपर। सर एसआईपी में इन्वेस्ट करना चाहती हूँ मगर mutual fund की कुछ भी जानकारी नहीं है, तो आप प्लीज़ बताइए कौन सा फंड में इन्वेस्ट करूं एक साल के लिए। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। एक साल के लिए मैं आपको किसी बढ़िया लिक्विड फंड के अंदर ही निवेश करने की सलाह दूंगा या फिर डेट फंड। किसी ऐसे mutual fund प्लान के साथ में आपको जाना चाहिए जिसमें सिक्योरिटी आपके पैसे की पूरी की पूरी हो, क्योंकि एक साल के अंदर प्योर इक्विटी मार्केट के अंदर आपका पैसा 40% भी साफ हो सकता है। जी हाँ, सही बोल रहा हूं। क्यों साफ हो सकता है? अभी हमारा इंडिया चाइना का गर्मा गर्मी चल रही है, वैसे चाइना की हिम्मत नहीं हमसे लड़ जाए, लेकिन कहीं अगर हो जाती है, हमारी जंग स्टार्ट हो जाती है, हमारी मार्केट पे सबसे पहले नेगेटिव इंपैक्ट आएगा। उस टाइम पे आपके सारे फंड जो हैं वो 60%, 40%, 30% क्रैक हो जाएंगे, बिल्कुल गिर जाएंगे एकदम से। तो ऐसी सिचुएशन में मैं कभी भी आपको रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप वन ईयर के लिए किसी आप प्योर इक्विटी स्मॉल और मिड कैप या फिर लार्ज कैप के साथ जाओ। तो आपने कोई बढ़िया सा लिक्विड फंड चुनना है। शॉर्ट टर्म गेन के लिए इस टाइप के फंड ही अच्छे होते हैं जो सिक्योरिटी भी प्रोवाइड करते हैं और थोड़ा बहुत गेन भी आपको मिल जाएगा। अगर आप 10 साल 15 साल का गोल रखते हो तो बहुत अच्छे अच्छे फंड हैं, आप डिसाइड करिएगा, दोबारा कमेंट्स करिएगा, फिर बताऊंगा। लेते हैं यहाँ पे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आया है जय श्री राम जी की तरफ से। इन्होंने बोला है मैक्स लाइफ क्या आर्मर्ड फोर्सेस को कवर करता है? सबसे पहले तो आर्मर्ड फोर्सेस को मेरी तरफ से एक बड़ा सा सल्यूट है, क्योंकि वो हमारी रक्षा करते हैं जो जो भी मुसीबतें आते हैं उसको झेलते हुए। तो इन इन लोगों का क्वेश्चन भी मैं डेफिनेटली पिक करने की कोशिश करता हूं। तो यहां पर इन्होंने बोला है कि मैक्स लाइफ का जो इंश्योरेंस है क्या वो आर्मर्ड फोर्सेस को कवर करता है? तो जी हाँ, कवर करता है। मैंने पर्सनली बात करी हुई है उनके कस्टमर केयर में, उनकी पॉलिसी वगैरह भी पढ़ी हुई है, लेकिन कुछ टर्म्स एंड कंडीशन के साथ में, कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है उसके साथ में वो कवर करते हैं। तो आप एक बार उनसे बात करिए, उनकी मोबाइल नंबर जो कस्टमर केयर का मोबाइल नंबर है वो आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में देने की कोशिश करूंगा। ओके, लेते हैं यहाँ पे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आया है सुबोध देव जी की तरफ से, हाउसवाइफ इनकम सर्टिफिकेट कैसे शो कर सकती है, कृपया बताइए ज़ेरोधा में। देखिए बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। कई लोगों के पास में इनकम प्रूफ नहीं होती है, तो इनकम प्रूफ में आप यहां पर अगर आईटीआर रिटर्न वगैरह नहीं भरे हो तो आपका बैंक स्टेटमेंट, जो बैंक स्टेटमेंट होती है, जो भी ट्रांजैक्शन हुआ है, मतलब कि कुछ भी ट्रांजैक्शन हुआ वो लगा दीजिए। अपना पासबुक की फोटो खींची हुई कॉपी भी आप लगा सकते हो। उसके बाद अगर आपके पास कैंसिल चेक है तो उसको भी कैंसिल चेक बना करके दो लाइन मारो, कैंसिल लिखो, साइन करो और फोटो खींच के अपलोड कर सकते हो। ये भी वैलिड होते हैं। तो ऐसा जरूरी नहीं है कि ज़ेरोधा का अकाउंट खोलने के लिए सबसे पहले आपको नौकरी करनी पड़ेगी, फिर उनसे इनकम इनकम सर्टिफिकेट लेके आना पड़ेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप अपनी बैंक स्टेटमेंट, अपनी चेक और अपने पैन कार्ड, आधार कार्ड के बेसिस पे भी अपना डीमैट अकाउंट खुलवा सकते हैं। ओके, लेते हैं यहाँ पे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आया है यहाँ पर आशीष जी की तरफ से। आशीष जी एक स्टूडेंट है, I want to invest 500 per month for the long term such as fifteen to twenty years, which one is good for Low risk and good return. तो यहाँ पे देखिए लो रिस्क और गुड रिटर्न, सबसे पहले तो आपने 15 से 20 साल का नाम लिया है। अगर मैं आपको नहीं बोल रहा हूँ कि आप सेम कॉपी करो, लेकिन अगर मैं होता आपकी जगह तो मैं डेफिनेटली 15 से 20 साल बहुत लंबा टाइम होता है। इतने टाइम के लिए पाँच सौ रुपये केवल निवेश कर रहा हूं तो मैं केवल और केवल मिड कैप के साथ जाता। ये मेरी अपनी ओपिनियन है, अपनी रिसर्च है, हो सकता हो आपका फाइनेंशियल एडवाइजर कुछ और आपको बता रहा हो, उसको भी सुनिएगा। ये मेरी अपनी ओपिनियन है और मेरी ओपिनियन पे इन्वेस्ट करने से पहले आप अपनी रिसर्च अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बात जरूर कर लीजिएगा, ये डिस्क्लेमर मैं दूंगा। तो मैं अगर रहूंगा तो फाइव हंड्रेड रुपीज की किसी अच्छे से मिड कैप में निवेश करूंगा, हर दो तीन साल में उसको वॉच करूंगा कि वो कैसा ग्रोथ दे रहा है और उसके बाद फिर इस तरह से कंटिन्यू निवेश करता जाऊंगा। तो मेरे ख्याल से आपको भी ऐसा ही करने के बारे में सोचना चाहिए। लेकिन अगर आप बहुत सेफ रहना चाहते हो तो लार्ज कैप आपके लिए बेस्ट होंगे, लार्ज कैप फंड के साथ में आप जा सकते हो। और, और भी एक ऑप्शन आपके लिए इंडेक्स फंड। इंडेक्स फंड आपको आ, बढ़िया रिटर्न जो है वो दे सकता है लंबे समय के लिए और थोड़ा बहुत सेफ भी होते हैं। लेते हैं अपना अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आया है एंटरटेनमेंट एडवेंचर की तरफ से। करंटली आया है lots of negative return, also my income is down. मतलब कि ये जो क्वेश्चन है ना, ये बहुत लोगों के दिल में चल रहा होगा कि मेरा रिटर्न नेगेटिव है और मेरा जो पोर्टफोलियो है उसमें नेगेटिव दिखाई दे रहा है। तो चलिए आगे पढ़ते हैं क्या लिखा है। So I cancel my S I P but can't redeem. अगर आपके पास मजबूरी थी कि आपके पास पैसे ही नहीं है सर्वाइव करने के लिए, तब आप करेंगे तो मुझे कोई दुख नहीं होगा। लेकिन अगर आपके पास पैसे थे और फिर भी आपने एसआईपी को इस गिरती हुई मार्केट में आपने रोक दिया था, तो आज आपका पोर्टफोलियो प्लस में नहीं होगा। मैं अपने फ्रेंड का पोर्टफोलियो आपको कई बार दिखा चुका हूं कि उसने जब जब मार्केट गिरी उस टाइम पर मेरे बोलने से उसने निवेश किया। मैं ऐसा नहीं है कि उसको मैंने बोला और आपको नहीं बोला, हर वीडियो में मैंने आपको बोला है कि जब जब मार्केट गिरे उस टाइम पर आपने भागना नहीं है, एसआईपी को बंद नहीं करना है वहां पर, और एसआईपी कंटिन्यू रखनी है, प्लस थोड़ा थोड़ा लमसम भी ऐड करना है। कई लोग बोलते हैं कि सर मेरे मिड कैप के अंदर तो लमसम करने की फैसिलिटी बंद हो रखी है। तो मेरे भाई उसी मिड कैप कैटेगरी का कोई अच्छा सा प्लान में लमसम डाल दीजिए, सिंपल। और जब वहां पर एक बेहतरीन रिटर्न दिखाई देगा तो आपका पोर्टफोलियो जो है हरा भरा दिखाई देगा। अरे यहां नहीं डाल सकते, दूसरे किसी मिड कैप में डाल दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, ऐसा भी आप कर सकते हैं। आप तो एक अपॉर्चुनिटी पकड़ रहे हो ना, अब अपॉर्चुनिटी पकड़ने के लिए जरूरी थोड़ी ना SBI small cap के और मिड कैप के साथ ही जाऊंगा, एक्सिस मिड कैप के साथ भी तो जा सकता हूं। तो मेरी मर्जी है, मेरा पैसा है, जहां जाऊं। लोअर लेवल पे खरीदने को मिले तो कहीं से खरीद लो, कहने का मतलब ये था। तो सबसे पहले तो आपने जो पूछा है ना कि मार्केट कब तक रिकवर करेगी, ये भी इन्होंने बोला है। तो मार्केट तो ऑलरेडी रिकवर कर चुकी है भाई, निफ्टी दस हजार पार कर गया है। देखो बैंक निफ्टी रिकवर कर रहा है, सारे स्टॉक रेस लगाने को तैयार हो चुके हैं। कोई भी सेक्टर बोलो आप, फार्मा सेक्टर तो कोविड नाइनटीन के टाइम पर भी भाग रहे थे, एफएमसीजी सेक्टर भी भाग रहे थे क्योंकि उनके बगैर भी जिंदगी जीना बहुत मुश्किल है। सीमेंट सेक्टर भागना शुरू हो गए, फाइनेंस सेक्टर भागने शुरू हो गए, पीएसयू बैंक भाग रहे हैं, अरे क्या नहीं भाग रहे हैं। और इस चाइना के ऊपर जब मोदी जी ने हमला किया है ना, तो उसके बाद तो बहुत सारे सेक्टर भाग रहे हैं जो जिंदगी में कभी नहीं हिलते थे। बात समझ रहे हो आप? और आपने भी दोस्तों, मैं आप लोगों से बात कर रहा हूं, आपने भी कोई भी चाइनीज प्रोडक्ट नहीं खरीदना है प्लीज। कोई कोई नहीं मरता है। आप कोविड नाइन, कोविड नाइनटीन के इस लॉकडाउन की वजह से बहुत सारे ऐसे चीजें होंगी जो आपने कई महीने से यूज नहीं की होगी। हमको कुछ हुआ क्या? नहीं हुआ ना। तो प्लीज कोई भी सामान खरीदने से पहले ये चीज कंफर्म करिए कि वो चाइनीज प्रोडक्ट है या नहीं है। अगर है तो नहीं लेंगे। अगला दुकानदार अपने आप अगली बार से उसको खरीदेगा ही नहीं, मंगाएगा ही नहीं। थोड़ा लॉस उसका भी सही। देश के सैनिकों को घात लगाकर मारा इन गद्दारों ने, और हम उनका प्रोडक्ट खरीदेंगे? नहीं खरीदेंगे दोस्तों। आप प्लीज मेरे को support करो और मेरी वीडियोस को शेयर करो ताकि सभी तक जाए। लेते हैं यहाँ पे अगला क्वेश्चन। तो मेरे हिसाब से आपको एसआईपी क्लोज नहीं करनी चाहिए थी और मार्केट अभी रिकवर करना शुरू कर चुकी है। आपको यहाँ पर दो से तीन महीने के अंदर आपका जो बचा हुआ पैसा है जो आप रिडीम करने की सोच रहे हो वो आपको ग्रीन में दिखना शुरू हो जाएगा। इतना टाइम मेरे हिसाब से मैक्सिमम लगना चाहिए, आपका पैसा जो है ग्रीन में आ जाएगा। आप रिडीम करना चाहो तो कर लो, लेकिन आपने गलत किया है ये फिर भी मैं बोलूंगा। लेते हैं अपना अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आया है रंजीत जी की तरफ से। रंजीत जी ने भी काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा है, रिव्यू groww अकाउंट। ये groww अकाउंट कौन सा वाला है? ये, ये जो डीमैट अकाउंट है उनकी बात हो रही है। तो यहां पर रिव्यू मैं यहीं पर दो लाइन में आपको दे देता हूं एक मिनट के अंदर। देखिए, कोई भी ऐसा प्रोडक्ट है जिस पे आप बहुत भरोसा करते हो और बहुत सारे लोग उसके साथ जुड़े हुए हैं, वो कंपनी अपने सेक्टर की किंग है, उसका प्लेटफॉर्म सबसे यूनिक है, सबसे बेहतरीन है, आप उसके साथ जाना पसंद करोगे या जो रिसेंटली एक कंपनी आती है, शुरू करती है और वो आपको एक वो सेम प्रोडक्ट देने की कोशिश करती है, उसके साथ जाना शुरू करोगे? हो सकता वो अच्छा होगा, मैं गलत नहीं बोल रहा हूं कि वो ग्रो खराब है या वो, वो अच्छी सर्विस नहीं देता, देता होगा, लेकिन मैं जिसके ऊपर ट्रस्ट करके चल रहा हूं, जिसका प्लेटफॉर्म मुझे अच्छा लगता है, सारी चीजें मुझे बढ़िया लग रही हैं और अच्छे अच्छे लोगों ने भरोसा दिखाया हुआ, उसके साथ जाना प्रेफर करूंगा। तो मेरे ख्याल से आप, आप अपना खुद का दिमाग यूज करिए और आप आइडिया लगाइए कि आपके लिए बेस्ट कौन सा है। ओके, ये फ्री व्री के चक्कर में थोड़ा सा कम पड़ा करो आप लोग, मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है। यहां पर दो सौ रुपए, तीन सौ रुपए कुछ भी नहीं होते हैं। दोस्तों के साथ अगर एक कोल्ड ड्रिंक पीने बैठते हो, सबको एक एक कोल्ड ड्रिंक बांटो तो दो सौ रुपए का बिल बन जाता है। तो दो सौ रुपए, तीन सौ रुपए ये जो ज़ेरोधा लेती है ना आपसे, उसके बदले में आपको जबरदस्त सर्विस भी देती है। Fund Guruji ने कभी भी आपको कोई गलत चीज रिकमेंड ही नहीं की है। मैं आपको ऐसे ऐसे वॉइस रिकॉर्डिंग सुनाऊंगा, आप हैरत में पड़ जाओगे। लाखों रुपए ऑफर करने के लिए तैयार हैं लोग, लेकिन मैं नहीं लेता हूं। तो आज की वीडियो में कुछ इतने ही क्वेश्चंस मैंने लिए थे। ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिए बेल आइकन के साथ में, तो Fund Guruji की इन्वेस्टमेंट रिलेटेड वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके स्मार्टफोन पे मिलती रहेगी। आज के लिए कुछ इतना ही था। Thank you for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।